सो, दोस्तों जब भी हम लोग सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन करते हैं तो एक बात का हमें हमेशा डर रहता है कि हमारी वेबसाइट को गूगल जो है वो स्ट्राइक कर देगा, ब्लैकलिस्ट कर देगा। लेकिन ये करेगा क्यों और क्या रीजन है इसके करने का? इसके बहुत सारे रीजन है, बट उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रीजन होता है thin content, जिसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन कम्युनिटी के अंदर में thin content के बारे में बहुत बातें होती हैं कि गूगल उसको पसंद नहीं करता, ये नहीं करता, वो नहीं करता, लेकिन ये एक्चुअली होता क्या है इसके बारे में सारी डिटेल इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा क्योंकि इसमें आपको बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है arbab usmani और मैं को फाउंडर हूँ UppSkill का, और मैं हूँ UppSkill मोड में, और मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक सीरीज ABC of SEO, जिसमें मैं आज बात करने वाला हूँ टी फॉर thin content. चलिए शुरू करते हैं, व्हाइट बोर्ड की तरफ चलते हैं। सो, दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हम लोग सबसे पहले जानते हैं कि ये आपको क्या-क्या प्रॉब्लम कॉज कर सकता है, उसके बाद हम लोग कैसे इसको डिटेक्ट करेंगे और सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे। देखिए, सबसे पहला प्रॉब्लम, ये जो thin content है ये आपको करेगा लो रैंकिंग, यानी कि आपकी वेबसाइट की रैंकिंग बहुत कम हो जाएगी। दूसरा जो प्रॉब्लम ये करेगा कि ये चांसेस ऑफ ब्लैक लिस्टिंग को बढ़ा देता है, यानी कि आपकी वेबसाइट गूगल उसको वर्दी इनफ नहीं फाइंड करेगा और जिसके हिसाब से वो आपकी वेबसाइट को ब्लैकलिस्ट या डी इंडेक्स भी कर सकता है, जिससे आपको ट्रैफिक नहीं मिलेगी। और तीसरा जो है स्लो इंडेक्सिंग। देखिए बेसिकली होता क्या है कि जब गूगल के बॉट आते हैं आपकी वेबसाइट में और कंटेंट को पूरा का पूरा क्रॉल करते हैं, जब वो वर्दी इनफ फाइंड करते हैं तो उसके बाद इंडेक्स करते हैं। कोई ऐसी वेबसाइट जिसके अंदर में उनको ऐसे कंटेंट ना मिले जिसको वो वर्दी इनफ नहीं फाइंड करते हैं, उस वेबसाइट के अंदर वो अपना रिसोर्स बर्बाद करना नहीं चाहते, इसी वजह से उसकी इंडेक्सिंग बहुत ज़्यादा स्लो हो जाती है। तो आपकी इंडेक्सिंग वो स्लो हो जाएगी। नॉर्मली जो आठ घंटे में, चार घंटे में, दो घंटे में इंडेक्स हो रहा है या एक दिन में हो रहा, वो कई हफ्तों तक गुजर जाएगा, यानी कि आप कुछ भी नया कंटेंट डालोगे वो इंडेक्स होगा ही नहीं। ये भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम आप लोग फेस कर सकते हो। तो अब अगर हम लोग प्रॉब्लम को समझ गए हैं तो हम लोग बात करेंगे कितने तरह के थिन पेजेस होते हैं जिसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ऐसे अगर आप ऐसे नंबर पूछोगे तो कोई ऑफिशियल नहीं है, बट जो हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं उसके बेसिस पे जो टॉप है उनके बारे में बताते हैं। सबसे पहला होता है नो डेप्थ, यानी कि एक ऐसा कंटेंट जिसमें कोई डेप्थ ही नहीं है, बस लिखा गया फॉर the sake of, है ना, फॉर the sake of लिखने के लिए। तो वो कंटेंट के कोई वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन नहीं दे रहा है, उसका कोई यूजफुलनेस नहीं है, वो हमारा thin content होता है सबसे पहला, ठीक है। दूसरा डुप्लीकेट कंटेंट, ऐसा कंटेंट हमने किसी वेबसाइट से कॉपी किया, अपने वेबसाइट में पेस्ट कर दिया। इसके लिए अगर 2010-11 के लगभग में गूगल ने एक अपडेट लेकर आया था, Google Panda, one of the first update, major update था गूगल में जो डुप्लीकेट कंटेंट को देख रहा था। हालांकि अभी वो लाइव नहीं है, वो मेन जो गूगल का एल्गोरिथम उसके साथ में मर्ज हो चुका है। तो उसी टाइम गूगल लेके आया था, तो उस टाइम में इसीलिए बोला जाता था हम लोग को, जब भी हम लोग सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन करेंगे, जब भी आप कंटेंट लिखेंगे तो बोला जाता था सेवेंटी टू एटी परसेंट आपके कंटेंट जो है वो ओरिजिनल होने चाहिए, बीस से तीस परसेंट के लगभग में कंटेंट जो है कॉपी चल सकते हैं, लेकिन पूरे नहीं, क्योंकि ये थिन पेजेस को अवॉइड करने के लिए आपको बोला जाता था। तीसरा, ऐसे पेज जिसके अंदर में बहुत सारे एड्स हों, जैसे आप खोलो सिर्फ आपको एड्स नजर आ रहा, क्लिक करो दूसरे पेज में चले जा रहे हो, स्नीकी पेजेस भी इसको बोला जाता है। वैसे पेजेस को थिन माना जाता है, चाहे उसका कंटेंट कितना भी अच्छा हो। आपने अच्छा कंटेंट लिखा एक हज़ार वर्ड का, उसमें आपने पाँच सौ ऐड लगा दिए, तो वो थिन पेजेस हो जाएगा अच्छा कंटेंट होने के बाद में भी। एक और होता है जिसमें बहुत ज़्यादा लिंक होता है, ऐसे पेज जिसमें बहुत ज़्यादा लिंक है, जैसे कि हर दो दो वर्ड के बाद में तीसरे वर्ड के बाद में कहीं ना कहीं वो लिंक बना हुआ, कहीं ना कहीं वो लिंकेज किया हुआ, एंकर टेक्स्ट में डाला हुआ, वैसे पेजेस को भी थिन पेजेस के अंदर में काउंट करता है। और कौन कौन से पेजेस होते हैं? डोरवे पेजेस, ऐसे पेजेस जिनको स्पेसिफिकली टारगेट किया है, एक कीवर्ड को टारगेट किया गया उसको रैंक करने के लिए, एंड then वहां से क्या होता है वो डायरेक्टली रिडायरेक्ट दूसरे पेज में कर देते हैं, यानी कि मेन उनका मटेरियल कहीं और रहता है, लेकिन वो पेज, जैसे कि अगर मान लेते हैं कि कोई ऐसा प्रोडक्ट है जो इंफॉर्मेशन इंटेंट का नहीं है, लेकिन वो कीवर्ड जो इंफॉर्मेशन इंटेंट का है और वो प्रोडक्ट किसी ई कॉमर्स का है, तो लोग क्या करते हैं कि वो इंफॉर्मेशन वाला बना देते हैं पेज, ऐसा कि एकदम टारगेट करते हैं उसी को रैंक करने का, और वहां से रिडायरेक्ट कर देते हैं मेनली आपके मेन कंटेंट के तरफ में, तो उस वजह से वो डोरवे पेजेस भी thin content माना जाता है। और ऑटो जनरेटेड पेजेस, नाउ यहाँ पे एक थोड़ा सा यहाँ पे हमको रुकना पड़ेगा ऑटो जनरेटेड पेजेस। देखिए आजकल के टाइम में P S E O, programmatic S E O बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, बहुत ही लोग कर रहे हैं प्रोग्रामेटिक एसईओ में, बहुत सारी डायरेक्टरी के डेटा फेच करके, बहुत सारा डेटा करके वो ऑटोमेटिकली करते हैं। लेकिन अगर आपका ये पूरा का पूरा प्लान सही से नहीं किया गया होगा, कंटेंट का पूरा का पूरा स्ट्रक्चराइजेशन सही से नहीं किया गया होगा, तो ये एकदम फॉल फ्लैट कर जाता है और उसको Google auto generated type content को भी गूगल मानने लगता है thin content है, बहुत ग्रेट कंटेंट नहीं मानता है। तो अगर आप कर रहे हो इस टाइप के काम कर रहे हो तो आपको बहुत ज़्यादा प्लानिंग करके पूरे उसके टेम्पलेट के अंदर में क्या क्या चीज़ें जाएगा, कौन से डायनामिक होंगे, कौन से स्टैटिक होंगे, इसका आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। और मैं आपको बताता हूँ, सिर्फ ऐसा नहीं कि सिर्फ कोई एफिलिएट मार्केटर ही पीएसयू कर रहा है, बहुत सारे लोग दुनिया में कर रहे हैं, बहुत बड़ी बड़ी बिजनेसेस भी कर रहे हैं पीएसयू, तो यूज केस अलग अलग है। तो ऑटो जनरेटेड भी मानता है, बट आपको अगर पीएसयू करो तो आपको प्लान करना पड़ेगा। नाउ आपको समझ में आ गया है कि वो क्या होता है, उससे प्रॉब्लम क्या होता है और किस किस टाइप का होता है। आप थोड़ा सॉल्यूशन में देखते हैं। देखिए सॉल्यूशन अगर आपको ढूंढना है तो आपको सबसे पहले एक ऑडिट करना पड़ेगा अपनी पूरी वेबसाइट का। ऑडिट करने के लिए आपको स्क्रीमिंग फ्रॉग जैसे सॉफ्टवेयर आपको हेल्प करेंगे। ऐसे तो ये सॉफ्टवेयर अगर आप प्रीमियम वर्जन अगर खरीदोगे तो आई थिंक साल का पंद्रह हज़ार रुपये अगर इंडियन रुपीज़ के हिसाब से बात करें तो आता है, लेकिन ये 500 पेजेस तक ये फ्री में ऑडिट कर देता है। 500 पेजेस की अगर छोटी वेबसाइट है 500 पेजेस तक ये, तो ये फ्री में कर देता है। इसका अल्टरनेटिव भी है, वेबसाइट ऑडिटर नाम है, लिंक असिस्टेंट डॉट कॉम के अंदर में आप इसको पा सकते हैं, और ये नाइन्टी नाइन डॉलर पूरे साल भर का पड़ता है, तो ये सस्ता में भी हो जाता है, लगभग सिमिलर काम ही करता है। ये क्या करता है, ये ऑटोमेटिकली अपने बॉट को छोड़ देगा और ये क्या करेगा कि ये बहुत सारे डेटा देता है, बहुत सारे इन्फॉर्मेशन देता है, बट हमें सारे इन्फॉर्मेशन के ऊपर में हमें हम इंटरेस्टेड नहीं, क्योंकि हम एक thin content का ऑडिट कर रहे हैं। तो सबसे पहले वो आपको ऐसे पेज निकाल के दे देगा जिसमें लो वर्ड काउंट होंगे।
जो भी लो वर्ड काउंट वाले पेजेस हैं, जिसमें सौ वर्ड वाले हैं फिर भी आपके पेजेस हैं, तो ये thin content वाले आपके पेजेस के अंदर में आते हैं। आपको ऐसा मेटा टैग्स वाले पेज दे देंगे जिसका content डुप्लीकेट, मतलब जिसका मेटा टैग टाइटल या मेटा डिस्क्रिप्शन डुप्लीकेट है, ये भी thin content के अंदर में आता है, ये भी खोज के देता है। या आप ये भी कर सकते हो कि अगर आपकी वेबसाइट का content, जैसे कि आप मान लेते हैं कि आप कोई आपकी वेबसाइट जो है न्यूज़ की वेबसाइट है, आप content राइटर से लिखा रहे हो, content राइटर आपको बेवकूफ़ बना रहा है, या एफिलिएट की साइट या ब्लॉग है आपकी, है ना, बेवकूफ़ बना रहा है, तो आप उसको रीड आउट करके भी समझ सकते हो कि भाई ये जिस चीज़ के बारे में दे रहा है वो चीज़ इंटेंट नहीं है। उसके लिए थोड़ा सा आपको स्किलफुल होना ज़रूरी है, थोड़ा सा आपको जानकारी होनी ज़रूरी है और थोड़ा सा एग्जीक्यूशन में टाइम बिताना ज़रूरी है। तो पढ़ के भी बहुत सारे लोग कि ये content thin content, ये content हमारे वेबसाइट में नहीं जाने चाहिए, ऐसे वैसे निकाल लेते हैं, ठीक है। तो ये भी हो जाता है। और तीसरा जो आपका ये है, ये है सर्च कंसोल, जो कि गूगल का एक फ्री टूल है, जो गूगल को फ्री में प्रोवाइड करता है, बस कोड डालना होता है, ये सारे के सारे डेटा देता है। तो ये भी time to time thin content का आपको मैसेज देते रहेगा। इंडेक्सिंग वाले सेक्शन के अंदर में बहुत सारे पेज इंडेक्स नहीं होंगे तो वो लिख देगा किस वजह से इंडेक्स नहीं है, क्या ये इसलिए इंडेक्स नहीं क्योंकि रिडायरेक्ट हो रहे हैं, क्या कैनोनिकल इश्यूज है, thin content वगैरह सब बता देता है क्यों इंडेक्स नहीं हो रहा। तो उससे भी आपको पता चलता है ये पेज का content को हमको सुधारने की जरूरत है। एंड then फिर उसके बाद में दोबारा हम री इंडेक्स करने की कोशिश करते हैं सुधारने के बाद में। नाउ इसका ये तो हो गया कि आइडेंटिफाई सॉल्यूशन। अब इसका सॉल्यूशन क्या है, एक्चुअल सॉल्यूशन क्या है? इसका एक्चुअल सॉल्यूशन चार सॉल्यूशन है। पहला, या तो उस content को एकदम हटा दीजिए, रिमूव कर दीजिए। ट्रिपल आर है ये, जैसे कि आर आर फिल्म देखा है ना, वैसे ये ट्रिपल आर है हम लोग के <laughs> content marketing का और एसईओ का, ठीक है। तो पहला आप रिमूव कर दीजिए content को, हटा दीजिए thin content के लिए। दूसरा, आप उसको रिफ्रेश करते हो। अब रिफ्रेश की अगर हम लोग बात करें तो क्या करते हो, उसमें कुछ आप ऐड कर देते हो, जैसे कि content लिखा हो उसमें कुछ चीजें ऐड कर दी ऊपर की तरफ में या बॉटम की तरफ में ऐड करके नया content, मतलब बेस content बीच में वही रहा बट आपने कुछ एडिशन कर दिया, उसको रिफ्रेश कर दिया, या उस पूरे के पूरे content को आप रीराइट करते हो। तो इसको हम लोग बोलते हैं R R R of SEO content, जिसको मार्केटिंग जिसको बोल लीजिए, है ना। तो ये तीन तरीका तो है, इस तीन तरीके से कर सकते हैं। इसके अलावा एक और तरीका है कंबाइन। ये कंबाइन क्या करता है तरीका, ये जानिए। जैसे कि मान लेते हैं कि आपके पास में थिन पेजेस हैं, ठीक है, आपने आइडेंटिफाई किया कि लो वर्ड काउंट वाले पेजेस हैं और उसके लेट से दस पेजेस हैं, लेकिन क्या वो दस पेजेस को मिला के एक पेज अगर बन सकता है तो हम क्या करेंगे, वो सारे पेजेस का content मिला के एक पेज बना देंगे और बाकी सारे पेजेस जो नौ पेजेस बने उसको मेन पेज में हम क्या करेंगे, रिडायरेक्ट कर देंगे तीन सौ एक से, ठीक है। तो क्या होगा कि हमारा मल्टीपल पेजेस भी नहीं बना, एक पेज हमारा वैल्यूएबल भी हो गया, यूजफुलनेस भी बढ़ गया हमारा, और हमारा thin content भी नहीं रहा। तो ये कंबाइन करके भी बहुत सारे मार्केटर जो होते हैं ये कंबाइन करके भी यहाँ पे जो है ना कंबाइन करके भी ये मल्टीपल पेजेस को कंबाइन करके भी ये कर देते हैं।
आई होप इस वीडियो से आपको अब थिन पेजेस का कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। आपने ये भी सीख लिया क्या होता है, उसका कॉज क्या होता है, कैसे आइडेंटिफाई किया जाए, कैसे उसका सॉल्यूशन निकाला जाए, ये सारी बातें आपको पता चल गई हैं। आई होप आप अब बेटर सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन और कंटेंट मार्केटिंग कर पाइएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके हमें बताइए कैसा लगा, और चैनल को SBCRIBE कीजिए और बेल आइकॉन जरूर दबा दीजिए। आपसे मिलते हैं कभी किसी और वीडियो में। बहुत बहुत शुक्रिया सुनने के लिए।